Hey guys welcome back to my channel and this is Samiksha. So आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो भी human sketching है उसके लिए आपको किस तरह से अप्रोच करना है, किस तरह से स्टार्ट करना है। अगर आप एक beginner हो और आपको बेसिक से भी कैसे drawing करना है वो नहीं पता है तो आप मेरा पिछला वीडियो जाकर देख सकते हो। जिसने भी वो वीडियो देखा है उन्हें वो काफी ज्यादा पसंद आया क्योंकि वो मैंने काफी फनी वे में ऐसे बनाने का ट्राई किया था। तो आप जल्दी से जाके वो वीडियो को लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए वहां देख सकते हो या फिर आई बटन पे भी आप वो क्लिक कर सकते हो।
नमस्कार, तो आज आपके लिए एक ज़रूरी सूचना जिसमें करना है आपको इस वीडियो को लाइक और करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, और अगर आप चाहें तो आप जाके मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरे फॉलोअर्स बढ़ा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं हूँ समीक्षा राजकुमार और कैमरामैन जिसका हमारे पास बजट नहीं है, और चैनल merakicreativity.
चलिए अब बढ़ते हैं हमारे वीडियो की ओर। तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये बताने वाली हूँ कि human sketching, अगर आपको कोई पोर्ट्रेट ड्रॉ करना है तो उसके पहले आपको human sketching करना क्यों जरूरी है, ये सीखना क्यों जरूरी है। पोर्ट्रेट स्टार्ट करने से पहले human sketching आपको सीखना इसलिए जरूरी है क्योंकि देखिए मैं आपको यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे उसके पॉइंट्स बताने वाली हूँ। तो वो इसलिए जरूरी है क्योंकि सबसे पहले जो है उसमें आपको अपना हाथ फ्री करना होगा। तो हाथ फ्री करने के लिए आपको ऐसे रफ हम जैसे भी करते हैं हैचिंग टेक्निक है इससे जो human sketching है तो उससे आपको पोर्ट्रेट में काफी हेल्प होगी। ठीक है, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। देन सेकंड के लिए कि आपको इसमें जो डिस्टेंस है, जो भी ऐसे फीचर्स हम लोग ड्रॉ करते हैं तो उसका आपको डिस्टेंस समझेगा। जैसे मैंने मोस्टली देखा है कि किसी का प्रोपोर्शन जो है वो प्रॉपर नहीं होता है, फेस बड़ा हो जाता है या फिर दो आईज के बीच का डिस्टेंस कुछ चेंज हो जाता है, उसके हाथ में हाथ, मतलब कभी मैंने ऐसे देखा है कि फेस बहुत बड़ा है ना, हाथ एकदम ऐसे लल्लू पुल्लू जैसे उसे कुछ पैरालाइज हुआ है। तो इसलिए फिर ये इंपॉर्टेंट है। और इससे आपको ये भी फायदा होगा कि आपको आपके जो एक्सप्रेशन है, जैसे आप पोर्ट्रेट में देखोगे कि डिफरेंट डिफरेंट जो आपको एक्सप्रेशन दिखाना होता है तो वो हमें इसमें sketching में आपको इजीली स्टडी करने में हेल्प होगी। तो इसीलिए मैं आपको यहाँ पर ऐसे टिप्स बताऊंगी आगे कि आपको किस तरह से वहां पर अप्रोच करना है। तो अब हम करने वाले हमारे एंसेस्टर्स को याद, इसका मतलब कि अरे नहीं नहीं गाइज, हमें ये झिंगलालू डांस नहीं करना है, वो तो मैंने बस ऐसे ही दिखा दिया। गाइज आपको गलत आइडिया मत, आइडिया मत लेना, मैंने ये कभी ऐसे ट्राई नहीं किया है, मतलब ऐसे मैंने कभी कुछ किया नहीं है। ओके, झिंगलालू डांस, हाँ। तो एनीवेज एंसेस्टर्स को याद करने से मेरा मतलब है कि आप लोगों ने वारली पेंटिंग तो देखा ही होगा, नहीं देखा तो यार गूगल करो यार, क्या हर चीज मुझसे ही सुननी है। जिसके लिए गाइज आप स्क्रीन पर देख सकते हो कि ये वारली पेंटिंग किस तरह से रहती है। इसमें आपको बस लाइन drawing करनी है। तो लाइन drawing से आपको इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे नहीं आता है ना beginners को स्टार्टिंग में, तो आप बहुत ही इजीली आपको बस पोस्चर को ऑब्जर्व करना है। ठीक है, हम आगे बात करेंगे डिटेल में। तो आपको जस्ट पोस्चर को ऑब्जर्व करना है, लाइन drawing करनी है, जिस तरह से वो कोई मतलब सपोज अगर कोई पर्सन है तो वो किस तरह से खड़ा है, बैठा है, तो उस तरह से आपको वो करना है। और इसलिए आप वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड उनकी जो टेक्निक्स है आप वो यूज कर सकते हो।
अब यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर शाहिद कपूर का ऐसे रेफरेंस लिया है। आप चाहो तो ये इजीली आपको कोई भी, आप कोई भी सेलिब्रिटी का ले सकते हो। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले लाइन drawing से स्टार्ट करनी है। ये काफ़ी बेसिक से मैं आपको बता रही हूँ। पहले आप एक सर्कल ड्रॉ कर लीजिए फेस के लिए, देन आप ये देखिए कि वो सर्कल किस डायरेक्शन में, मतलब ऐसे स्लांटिंग में है या स्ट्रेट है, तो आप वैसे कर सकते हो। उसके बाद में फिर आप उसके हाथ एंड जो ऐसे आपको बस लाइन drawing करनी है पोस्चर को अच्छी तरह से समझ के।
और अभी इसी तरह से आपको अलग अलग टाइप के जो पोस्चर्स है उसको प्रैक्टिस करना होगा। इसी तरह से बस लाइन ड्राइंग करिए प्रैक्टिस, और जब ये आपकी अच्छे से हो जाए डिफरेंट पोजेस के लिए तो आप इसमें प्रोग्रेस कर सकते हैं इस तरह से, जिस तरह से मैं बना रही हूँ यहाँ पर। सिर्फ जो डार्कर एरियाज़ आपको दिख रहा है उसमें भी आपको एकदम बेसिक सी जैसे लाइन लाइन आपको अगर कोई फीचर्स ड्रॉ कर रहे हो, पर आपको ये ध्यान रखना होगा कि उसमें आपके जो फीचर्स है, मतलब जो आपके एक्सप्रेशन है वो चेंज ना हो। वो अगर थोड़े से एटीट्यूड वाले एक्सप्रेशन है तो वो उसी तरह से दिखे, पर आपको बस यहाँ पर एकदम बेसिक बेसिक से करना होगा एंड प्रोपोर्शन का इसमें खास ध्यान रखना होगा। अगर कभी बियर्ड वगैरह भी है तो आपको उसमें बस ऐसे हैचिंग मतलब जस्ट ऐसे स्लांटिंग स्ट्रोक्स डालने होगा, बिल्कुल भी उसमें शेडिंग करने की आपको ज़रूरत नहीं है। देन आपको नीचे नीचे उसमें प्रोग्रेस करना होगा। देखिए आपने जो भी आपकी लाइन ड्राइंग की है आपको उसी त-, उसी को बेस रख के उसी डायरेक्शन में वगैरह आपको जो धीरे धीरे वैसे फीचर्स ड्रॉ करना होगा। हैंड देन, अ, जो आपका हेड है तो आपको ये प्रोपोर्शन याद रखना होगा कि देखिए हेड जो है वो ज़्यादा छोटा ना दिखे या ज़्यादा बड़ा ना दिखे बॉडी से, तो इससे आपको क्लियर आइडिया आ जाएगा कि जो लेग्स वगैरह है या फिर जो हाथ है तो वो किस तरह से रहते हैं। तो इससे आपको पोर्ट्रेट में काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। इंपॉर्टेंट टिप है कि आपको बिल्कुल भी पेंसिल ज़्यादा उठाना नहीं है, इसमें कंटिन्यू बस आपको हाथ चलाना है, आपके हाथ को फ्री करना है। जहाँ पर भी आपको डार्कर एरियाज दिखते हैं जैसे क्रीज, कोई बटन्स, तो उसमें आपको बस ऐसे लाइंस लाइंस ड्रॉ करनी है स्टार्टिंग में, एंड फिर धीरे धीरे आप उसे हैचिंग टेक्निक से कर सकते हो।
गाइस अगर ऐसा कभी होता है कि आपको अगर ये भी जो बेसिक है ह्यूमन फिगर्स ये अगर आपको अप्रोच करते नहीं आ रहा है कि किस तरह से ड्रॉ करना है, तो आप सिंपल क्या करो कि जैसे वो ट्रेस पेपर या बटर पेपर आपको कोई भी आपके जो नियर बाय शॉप है वहां पर मिल जाएगा स्टेशनरी में, वहां जाके ले लो और ज़्यादा महंगा भी नहीं आएगा, सस्ता ही आएगा, तो वो जाके ले लो। उसके बाद में आपको कोई भी न्यूज़पेपर ले लेना है जिसमें ह्यूमन फिगर्स आपको इजीली दिख जाते हैं, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, स्पोर्ट्स पर्सन, सेलिब्रिटीज, तो आपको तो बहुत मिलेगा। तो आपको क्या करना है, जस्ट वहां पर उसे रखना है, ठीक है। और उसके बाद में जो उनकी आउटलाइंस है जैसे फीचर्स हो गए, तो जो भी सिर्फ डार्कर एरियाज है तो वहीं पर आपको उनकी आउटलाइन को ट्रेस करना है, ठीक है। आपको वो बस एक पोजिशन में रखना है, उससे ट्रेस करना है और इसी तरह से आपको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। जब ये अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए एंड आपका हाथ अच्छी तरह से फ्री हो जाए तो आपको आइडिया आएगा। तो आपको करना है कि फ्री हैंड ड्राइंग, मतलब जैसे कि आप कोई फोटो देखो और उस हिसाब से फिर आप उसे डायरेक्टली ड्राइंग करो। अगर इंटरनेट पे डायरेक्टली ऐसे डालो कि अगर सपोज आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है कि आपको क्या ड्रॉ करना है, तो आप जस्ट सिंपली आप कोई भी इंटरनेट पे ऐसे सर्च कर सकते हो कि बॉलीवुड सेलिब्रिटीज पोजेज या ऐसे बॉय गर्ल पोजेज, तो उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पोज मिल जाएंगे, बैठे हुए, खड़े, तो आप उस तरह से उसे ड्रॉ कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो। पहले लाइन ड्राइंग प्रैक्टिस करो, उसके बाद में फिर human sketching, मतलब जिस तरह से मैंने आपको टेक्निक बताई है, तो इस तरह से आप धीरे धीरे प्रोग्रेस कर सकते हो।
और अगर ये सब भी आपको नहीं मिल रहा है कुछ भी तो आप सिंपल ये कर सकते हो कि आपकी जो मम्मी पापा है वो जब बैठे होगे या कुछ भी ऐसे एक्टिविटी करोगे तो आप उनका जाके फोटो क्लिक कर सकते हो। तब मत करना जब मम्मी बेलन से मार रही हो, पापा डांट रहे हो, फोटो ले लोगे और फिर बाद में मार तो खाना ही पड़ेगा। इसलिए आप इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट ट्राई कर सकते हो। आपके भाई बहनों का भी आप फोटो ले सकते हो। तो इस तरह से आप करके उससे प्रैक्टिस करिए। देन मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, यूजफुल था या नहीं। तो प्लीज़ मुझे जल्दी से बता दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching guys, bye bye.